Khabar nine news channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर हमारी सभी न्यूज प्राप्त करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर नाइन और मैं हूं आपके साथ प्रीति शर्मा।
कोविड उन्नीस की तीसरी लहर के दृष्टिगत जनपद स्तर पर की जा रही तैयारियों के संबंध में जिलाधिकारी अविनाश कुमार ने स्वास्थ्य विभाग व जिला स्तरीय अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक हुई। बैठक के दौरान डॉक्टर पंकज द्वारा कोविड उन्नीस से संबंधित मूलभूत सुविधाओं को उपलब्धता एवं सक्रियता के संबंध में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से समझाया। जिलाधिकारी ने उपस्थित प्रभारी चिकित्सा अधिकारी से संबंधित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में कोविड उन्नीस की तीसरी लहर से निपटने की तैयारियों के संबंध में जानकारी ली। उन्होंने कहा कि कोविड उन्नीस के मरीजों को निकटतम कोविड उन्नीस अस्पताल को रेफर किया जाएगा। उन्होंने कम टीकाकरण वाले ब्लॉकों के प्रभारी चिकित्सा अधिकारी से कड़ी नाराजगी जताई और निर्देश दिए कि टीकाकरण की गति बढ़ाने के लिए संबंधित विभागों से समन्वय स्थापित कर आवश्यक कार्रवाई की जाए। इस अवसर पर मुख्य विकास अधिकारी आकांक्षा राणा, अपर जिला अधिकारी वंदना त्रिवेदी, मुख्य चिकित्सा अधिकारी ओ पी तिवारी, जिला सूचना अधिकारी संतोष कुमार, जिला अस्पताल व सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों के अधीक्षक आदि उपस्थित रहे। इसके अलावा जिला अधिकारी अविनाश कुमार ने खबर नाइन के ब्यूरो चीफ अखिलेश सिंह को तैयारियों के संबंध में पूरी जानकारी दी।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के क्रम में जो तीसरी लहर से संभावित तीसरी लहर के लिए जो तैयारियां करनी थी उसके संबंध में मेरे द्वारा परसों स्वास्थ्य विभाग और जो भी जनपद स्तरीय हमारे अधिकारी हैं जिनको हमने प्रभार दिया विभिन्न पटलों का, उनके साथ समीक्षा की गई। सर्वप्रथम तो बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ ऑक्सीजन प्लांट्स की जो व्यवस्था करनी थी हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं और ग्यारह ऑक्सीजन प्लांट्स हम लोगों ने ऑलरेडी लगा लिए हैं जो कि क्रियाशील हैं और उन सभी में सभी ऑक्सीजन प्लांट्स को अलग से पावर बैकअप जनरेटर की व्यवस्था भी की गई है जो कि स्पेसिफिकली ऑक्सीजन प्लांट्स को चलाने के लिए इस्तेमाल होंगे। इसके अलावा जो मैन पावर का एस्टिमेशन है, जो डॉक्टर्स के ड्यूटी रोस्टर्स हैं वो भी बना दिए गए हैं। जैसे ही कोई लहर की संभावना आती है या लहर आती है तो उसके लिए जिस प्रकार से डॉक्टर्स को कहाँ कहाँ से लिया जाएगा और वो कहाँ कहाँ ड्यूटी करेंगे वो ऑलरेडी चिन्हांकित किया गया है। उनकी ट्रेनिंग करा दी गई है, नर्सिंग स्टाफ की ट्रेनिंग हो गई है। जो हमारे कोविड हॉस्पिटल्स जो चार हमने रखे हैं बावन सी एच सी को, और जो हम बावन सी एच सी हो गई, शाहाबाद सी एच सी, संडीला और अहरोरी सी एच सी, ये चार सी एच सी पे पचास पचास बेड की व्यवस्था करी गई है। इसके अलावा hundred bed hospital, district hospital पुरुष, वहाँ पर भी हम लोगों ने बेड्स की व्यवस्था करी है जिसमें पचास बेड पीकू के रहेंगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में, मेल हॉस्पिटल में, और चालीस बेड पीकू के हमने हंड्रेड बेड हॉस्पिटल में रखे हैं।
इसी तरीके से ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो हम लोगों के पास कॉन्सेंट्रेटर्स भी लगभग आठ सौ हैं ज़िले में। तो अगर हमें सी एच सीज़ पे कभी स्टेबलाइज भी करना पड़ेगा पेशेंट्स को, तो हमने सी एच सीज़ पे भी ऑक्सीजन के कॉन्सेंट्रेटर्स उपलब्ध कराए हैं। इसके अलावा एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, एडमिशन किस तरीके किस तरीके से होंगे, ट्रायजिंग कहाँ होगी, यदि कोई आदमी को पता नहीं है, सिम्टम्स हैं और वो सी एच सी पे जाता है, कहीं उसे ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है और वो C H C Covid hospital नहीं है, तो भी हम लोगों ने ये मैंने ये निर्देश दिए कि हर सी एच सी पे कम से कम दो से तीन बेड स्टेबलाइजेशन के लिए रखे जाएं, जहाँ पे कॉन्सेंट्रेटर्स अवेलेबल हमने करा दिए, ताकि कोई पेशेंट को ऑक्सीजन की कमी ना महसूस हो और पहले हम उसे स्टेबलाइज करें, उसके बाद फिर हम रेफरल में उसे जो अगर मॉडरेट सिम्टम का है तो उसे हम नज़दीकी सी एच सी पे भेजेंगे, अगर गंभीर होगा तो उसे हंड्रेड बेड या फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में लेके आएंगे। इसके अलावा जो कंज्यूमेबल्स हैं, जो हमें मा, मास्क चाहिए, पी पी ई किट्स चाहिए, वो सब का क्रय ऑलरेडी किया जा चुका है।
यू पी के हरदोई से अखिलेश सिंह की रिपोर्ट।
फिलहाल इतना ही आज के लिए, बने रहिए हमारे साथ खबर नाइन में।